kanpur encounter का मास्टरमाइंड और पांच लाख रुपए का इनामी अपराधी विकास दुबे शुक्रवार दस जुलाई को एस टी एफ के साथ कथित मुठभेड़ में मारा गया। विकास दुबे का पोस्टमार्टम होने के बाद शव का अंतिम संस्कार कर दिया गया है। विकास दुबे के अंतिम संस्कार के बाद पत्नी ऋचा दुबे मीडियाकर्मियों के सवाल पर काफी भड़क गई। इस दौरान ऋचा दुबे ने आपत्तिजनक भाषा का इस्तेमाल भी किया। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक ऋचा दुबे ने कहा, भाग जाओ, जिसने जैसा सलूक किया है उसको वैसा ही सबक सिखाऊंगी, अगर जरूरत पड़ी तो बंदूक भी उठाऊंगी। मीडिया वाले जब ऋचा दुबे से पूछते हैं आपके पति के साथ जो हुआ वो सही हुआ, तो वो गुस्से में कहती है, हाँ जो हुआ सही हुआ, ऐसा ही होना चाहिए, चले जाओ यहाँ से, मुझे कुछ भी नहीं कहना है। इसके बाद ऋचा मीडिया कर्मियों को गाली देने लगती है। इस बयान का वीडियो भी सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। विकास दुबे की पत्नी ऋचा दुबे और उसके नाबालिग बेटे को पुलिस ने बीते दिन पूछताछ के बाद छोड़ दिया है। आपको बता दें, कानपुर के चौबेपुर थाना क्षेत्र स्थित बिकरू गांव में विकास दुबे के साथियों द्वारा हमले में पुलिस क्षेत्राधिकारी देवेंद्र मिश्रा, तीन सब इंस्पेक्टर और चार सिपाहियों की मौत हो गई। वारदात के चंद घंटे बाद दुबे के दो साथी मुठभेड़ में मारे गए। नौ जुलाई को मध्य प्रदेश पुलिस ने विकास दुबे को ujjain के महाकाल मंदिर के बाहर से गिरफ्तार कर उत्तर प्रदेश पुलिस को सौंप दिया था। दुबे के साथी प्रभात और प्रवीण अलग अलग मुठभेड़ों में मारे गए। दुबे की पत्नी को भी गिरफ्तार किया गया। दस जुलाई सुबह ujjain से कानपुर लाया जा रहा विकास दुबे सचेंडी थाना क्षेत्र में एस टी एफ के साथ मुठभेड़ में मारा गया। देश विदेश की तमाम बड़ी खबरों के लिए LokmatHindi के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को फॉलो करें।